थाना मूंढापांडे क्षेत्र का गांव नरखेड़ा चुनावी रंजिश में हुई मारपीट का गवाह बना। बात इतनी बढ़ गई कि पुलिस तक पहुंच गई। इस विवाद में दो पक्ष आमने सामने आ गए। एक दूसरे के साथ गाली गलौज के बाद मारपीट शुरू हुई और ये विवाद बढ़ता चला गया। झगड़े की सूचना गांव के किसी व्यक्ति ने थाना पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस को देखकर झगड़ा करने वाले दोनों पक्षों के व्यक्ति मौके से फरार हो गए। मामला चुनावी रंजिश का बताया जा रहा है। गांव के व्यक्तियों द्वारा बताया गया कि दानिश ने वर्तमान प्रधान को गांव की प्रधानी का चुनाव लड़ाया था, जबकि अफजाल ने पूर्व प्रधान को चुनाव लड़ाया, जो हार गया। उसी के बाद से दोनों पक्षों में पुरानी रंजिश चली आ रही है। दानिश के परिवार वालों ने अफजाल पर फायरिंग करने का आरोप भी लगाया है। अफजाल ने चार से पांच फायर किए हैं, जिसमें घर के सदस्य बाल बाल बचे हैं।
हुआ ऐसे ही वो गाड़ी देने लगा इब्जाल और साने आलम साने रब। साने रब तो वो एकदम से आगे वो इनने भी कुछ कह दी हमारे लड़के ने भी। वो दो तमंचे लाए और क्या कहेंगे एकदम डंडे लाए और हमारे घर पे हावी हो गए एकदम। हाँ चढ़ाई कर दी। हम लुआइयाँ लुआइयाँ थे दो तीन हम छत पे चढ़ गए भैया दोनों माई के हमने किवाड़ दे लिए।
अच्छा किस कोई घायल तो नहीं हुआ गोली तो नहीं लगी किसी?
नहीं उन्होंने वैसे ऊपर कुमारी पुलिस आ गई दो गाड़ी।
पुलिस आ गई यहाँ पर? पुलिस क्या कर रही है अब?
अब पुलिस भी ऐसे ही देर से आई और हमारी पुलिस भी न सुन रही। फैर इब्जाल ने और साने रब ने।
अब क्या चाहते हो आप?
हम ये चाहते हैं इन पर मुकदमा दर्ज हो जावे जो कि कल को हमें और इरफान ने भी जो कल को के हमारे मकान पे हावी ना हो मैं के।
अच्छा किस चीज़ को लेकर विवाद है? आपका इलेक्शन को लेकर विवाद है कि
हाँ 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 इलेक्शन को इलेक्शन को। एक फेरी के हमसे और झगड़ा कर चुके थे। पहले हमने दिए थे एहसान हाफिज को वोट अब के दे दिए हमने दूल्हा दूधिया को वोट। तो इनका मतलब ये है इन्होंने दूल्हा दूधिया को क्यों जित।
दानिश है और कसाई है और भी होंगे सब, अब यही होंगे, अब हमें क्या पता है। और नया प्रधान है, ये सब मिलके जुल कर कर रहे हैं। अब जब इन्हें पुलिस रेत रही है, कहीं पकड़ गए होंगे तो ये कह रहे हैं इनके सब परिवार वाले क्या तुम्हारे अफजाल पकड़वा रहे हैं हमारे भैया को। हाँ सर, वो तो यहाँ है भी नहीं कई दिन से, क्योंकि उन, उन उन्हें भी इन्होंने फंसवा दिया कई जगह।
क्या हुआ आज आपके घर पर?
आज हमारे घर पे आ गए हमला करने। क्या दानिश को जब रेदा पुलिस ने कल कल रेदा या परसों रेदा, वो तो इस बात का मुझे मालूम नहीं। तो ये जुनैद, इजहार और आलम और नासिर मेरे घर पे हमला कर दिया, मेरे बच्चों सुनदा और तो सुनदा।
अच्छा उनका आरोप है आप आपकी तरफ से फायरिंग हुई है कोई?
नहीं नहीं नहीं, कोई फायरिंग नहीं हुई है, वो झूठ बोल रहे हैं सब। और जब हमारे घर पे कोई है ही नहीं तो फायरिंग कौन करेगा।
पुलिस क्यों आई है फिर यहाँ पर?
पुलिस बुलाई गई है, जब हमने क्या करेंगे हमारे घर पे आगे चढ़ाई लेके तो हमने पुलिस को फ़ोन करा। हाँ
या कोई इलेक्शन कोई प्रधानी का इलेक्शन की रंजिश है कोई आपसे?
तहरीर अभी नहीं गई है, जब अब कोई आगा तो नहीं नहीं नहीं, फिर, फिर, फिर इलेक्शन से कोई हमें कोई मतलब नहीं। हाँ।
दूसरी ओर माहौल को देखते हुए नरखेड़ा गांव में पुलिस फोर्स तैनात कर दी गई है। थाना पुलिस मारपीट, फायरिंग की बात पर छानबीन करनी शुरू कर चुकी है। जो भी दोषी पाया जाएगा उसके खिलाफ वैधानिक कार्रवाई होगी।